हेलो फ्रेंड्स, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करेंगे MTS staff nurse junior assistant. काफ़ी बढ़िया वैकेंसी आपकी आई हुई है और काफ़ी शानदार वैकेंसी आप सभी के लिए आई हुई है। जिसने भी 10th पास ट्वेल्थ पास कर रखी है उनके लिए ये वैकेंसी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। एमटीएस की हो जाएगी, JUNIOR ASSISTANT की हो जाएगी, लैब अटेंडेंट की, स्टाफ नर्स की। काफ़ी शानदार और काफ़ी बढ़िया वैकेंसी आपके लिए है। कौन-कौन इनके लिए अप्लाई कर सकता है, सैलरी क्या रहने वाला है, सब कुछ इसमें अप्लाई करने वाले हैं। तो चलते हैं इसमें डिटेल में समझते हैं क्या कुछ इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है और क्या एज लिमिट है इसमें अप्लाई करने की। तो let's start this important video part. जो इसका इंपॉर्टेंट ऑफिशियल नोटिफिकेशन क्या है उसके माध्यम से आपसे डिस्कस करते हैं जो न्यू वैकेंसी आउट हुई है। तो let's start this important part. आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन इसमें देख सकते हो, स्टाफ नर्स का हो जाएगा, स्टाफ नर्स। उसके बाद जहाँ पे देख सकते हो मल्टीटास्किंग स्टाफ आ गया एमटीएस का, स्टाफ नर्स का, लैब अटेंडेंट, JUNIOR ASSISTANT, उसके बाद जो आपका ट्रांसलेटर का, ऑडिट असिस्टेंट का, कंप्यूटर ऑपरेटर का, लीगल असिस्टेंट का, तो सब कुछ जहाँ पे आपकी वैकेंसी जो आई हुई है। तो 10th पास कर रखी है आपके लिए वैकेंसी है, 12th पास ग्रेजुएट अगर आप हो, आप सभी के लिए ये शानदार वैकेंसी जो जहाँ पे आउट हुई है। तो वैकेंसी किसकी रहने वाली है, अब बात करते हैं जो फीमेल स्टाफ नर्स के लिए लेवल 7 की आपकी वैकेंसी, लेवल 7 की आपकी सैलरी रहने वाली है। आपने इसमें क्या किया होना चाहिए, बीएससी नर्सिंग आपने की होनी चाहिए। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की लेवल 6, इसमें आपने क्या किया होना चाहिए, बैचलर डिग्री की होनी चाहिए। ऑडिट असिस्टेंट के लिए बीकॉम की होनी चाहिए। उसके बाद जूनियर ट्रांसलेशनल ऑफिसर के लिए मास्टर डिग्री की होनी चाहिए। लीगल असिस्टेंट के लिए लॉ किया होना चाहिए। स्टेनोग्राफर में 12th पास, कंप्यूटर ऑपरेटर में बीसीए या बीएससी, उसके बाद कैटरिंग सुपरवाइज़र में बैचलर डिग्री, उसके बाद JUNIOR ASSISTANT के लिए आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए। उसके बाद JUNIOR ASSISTANT इसके 12th होनी चाहिए, 12th आपने की होनी चाहिए और साथ में ही इसके क्या किया होना चाहिए, आपकी जो स्पीड इसमें मैक्सिमम होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद प्लम्बर की आपकी इसमें वैकेंसी है। लैब अटेंडेंट की अगर आपने 10th पास कर रखी है, मेस हेल्पर 10th पास, एमटीएस की 10th पास अगर आपने कर रखी है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। एससी एसटी को 5 साल की छूट, ओबीसी को आपकी 3 साल की छूट इसके लिए दी जाएगी। काफ़ी बढ़िया वैकेंसी आप सभी के लिए है, तो आप सभी इसमें अप्लाई कर सकते हो। एग्जाम सेंटर भी आपके दिए गए हैं पूरे ऑल ओवर इंडिया में, आपकी स्टेट वाइज और आपकी सिटी वाइज आपके जहाँ पे एग्जाम सेंटर जो बनेंगे। और पेपर पैटर्न की बात करें आपका स्टाफ नर्स का, इसमें आपके reasoning के 15 क्वेश्चन, जीएस के 15 क्वेश्चन, लैंग्वेज के 20 क्वेश्चन और सब्जेक्ट के 70 क्वेश्चन। उसके बाद सेक्शन ऑफिसर के reasoning के 15, क्वांट के 15, लैंग्वेज के 30, कंप्यूटर के 10 और जो ऑफिस मैनुअल के 50।
ऑडिट के लिए reasoning, क्वांट, लैंग्वेज और कंप्यूटर, ठीक है। उसके बाद जूनियर ट्रांसलेटर का English to Hindi, Hindi to English, mental ability, general awareness और सब्जेक्ट नॉलेज, ये पेपर आपका रहेगा। उसके बाद स्टेनो के लिए language test, general awareness, computer operation, total hundred marks. उसके बाद नेक्स्ट बात करें जो आपका क्या आ जाएगा, नेक्स्ट JUNIOR ASSISTANT के लिए mental ability, quant, general awareness, language और कंप्यूटर ऑपरेशंस आएंगे, ठीक है। टोटल आपके हंड्रेड क्वेश्चन इसमें रहने वाले हैं। तो आपके लिए लैब अटेंडेंट के लिए reasoning के पंद्रह, जनरल अवेयरनेस पंद्रह, लैंग्वेज के तीस, उसके बाद सब्जेक्ट स्पेसिफिक के सिक्सटी, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं मल्टीटास्किंग के लिए चालीस क्वेश्चन आपके आएंगे लैंग्वेज के, बीस आएंगे जीएस के, और उसके बाद नेक्स्ट किसके आ जाएंगे आपके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आ जाएंगे कंप्यूटर के, ठीक है। तो हंड्रेड आपका रहेगा। तो ये आपकी वैकेंसी जो किसमें आ जाएगी, नवोदय विद्यालय समिति में, जो रिक्रूटमेंट ड्राइव है दो हज़ार चौबीस की, नॉन टीचिंग पोस्ट है, तो इन सभी पोस्ट के अगेंस्ट में आप अप्लाई कर सकते हो। तो आपके लिए काफ़ी शानदार ये वैकेंसी आई हुई है। तो इसके रिगार्डिंग भी अगर आपके कुछ डाउट्स हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, और भी अगर आपकी कोई जानकारी चाहिए हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, ठीक है। आपके लिए काफ़ी शानदार ये वैकेंसी आई हुई है। इसके लिए आप W W dot Navodaya dot G O V dot in पर जाके अप्लाई कर सकते हो। फीमेल स्टाफ नर्स के लिए थाउजेंड और प्रोसेसिंग फीस फाइव हंड्रेड, टोटल फिफ्टीन हंड्रेड रहेगा, ठीक है। एस सी एस टी के लिए टोटल फाइव हंड्रेड, ठीक है। तो ये आपकी फ़ीस रहेगी। बाकी सभी एग्जाम्स के लिए आपकी थाउजेंड रुपीज़ आपकी फ़ीस है वो रहने वाली है। तो आप इसके लिए Navodaya dot G O V dot in पर जाके अप्लाई कर सकते हो। आज के इस वीडियो में इतना ही।